Hello students, I am Hardik Sheta from Saraswat International Academy Vapi. आज हम standard twelve subject physics chapter number thirteen nuclei को आगे बढ़ाएंगे। तो आज का टॉपिक है रेडियो एक्टिविटी। आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो अच्छे से ध्यान में लो, और सभी टॉपिक्स यहाँ पे एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले पढ़ेंगे रेडियो एक्टिविटी, उसके बाद law of radioactive decay, वो सबसे पहले हम उसका स्टेटमेंट समझेंगे, फिर derivation. After that decay rate, decay rate के बाद half life time, half life time के बाद एवरेज लाइफ टाइम। ठीक है, तो मतलब यहाँ पे हमें एक ही लेक्चर में पूरा रेडियो एक्टिविटी फिनिश करना है और अच्छे से समझना है। ठीक है, रेडियो एक्टिविटी सबसे पहले डिस्कवर की थी A H Becquerel. Okay, A H Becquerel discovered radioactivity in 1896 purely by accident. Accident मतलब क्या कि वो कोई और एक्सपेरिमेंट करने जा रहे थे और कुछ अलग सा ही ऑब्जर्वेशन उनको मिला। ठीक है, while studying the fluorescence and phosphorescence of compound irradiated with visible light, वो क्या कर रहे थे, कुछ कंपाउंड्स हैं उनके ऊपर दो इफेक्ट स्टडी कर रहे थे, fluorescence and phosphorescence. Okay, after illuminating, समझना, after illuminating some pieces of uranium potassium sulphate with visible light, उन्होंने क्या किया, यूरेनियम पोटेशियम सल्फेट को विजिबल लाइट से इल्यूमिनेट किया। इल्यूमिनेट करना क्या मतलब है, विजिबल लाइट उनके ऊपर अप्लाई की। Okay, he wrapped them in black paper and separated the package from a photographic plate by a piece of silver. Uranium potassium sulphate को पहले विजिबल लाइट से इल्यूमिनेट किया, उसके बाद ब्लैक पेपर के अंदर रैप कर दिया और जो पैकेज है उसको सेपरेट किया गया फोटोग्राफिक प्लेट से by a piece of silver. ठीक है, when after several, several hours of exposure the photographic plate was developed, कुछ टाइम के बाद फोटोग्राफिक प्लेट है वो डेवलप हुई। It showed blackening due to something that must have been emitted by the compound and was able to penetrate both black paper and the silver. समझो ब्लैक पेपर से वो जो मटेरियल था उसको रैप किया था, तो समझो कि ऐसा कोई एक मटेरियल था जिसको ब्लैक पेपर से रैप किया गया था और फिर सिल्वर पीस की हेल्प से उसको फैट फोटोग्राफिक प्लेट से थोड़ा अलग किया था। मान लो कि ये फोटोग्राफिक प्लेट है, ठीक है, तो यहाँ पे अब सिल्वर कलर तो हम अच्छे से यहाँ पे दिखा नहीं पाएंगे आपको। मान लो कि ऐसा कोई एक सिल्वर प्लेट है जिसकी हेल्प से आपको, आ, वो पीस है वो अलग करके दिया गया था फोटोग्राफिक प्लेट से। अब देखने को क्या मिला, ये तो सिल्वर है, ये ब्लैक पेपर है और ये जो मटेरियल है जिसको विजिबल लाइट से इल्यूमिनेट किया गया था। अब आफ्टर कुछ, सम टाइम समझो कि यहाँ पे प्लेट डेवलप हुई, ओके, देखा गया कि एजी के ऊपर कुछ स्ट्रिप्स थी जो ब्लैक कलर की हो चुकी थी। अब एजी आपको पता है सिल्वर का कलर कैसा होता है, उसके ऊपर ब्लैक कलर से कुछ समझो कि प्रिंट हो गया। अब इसका मतलब क्या कि यहाँ से कुछ तो निकला होगा ब्लैक कलर से। ब्लैक कलर जैसा ही क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पे हमने ब्लैक पेपर से उसको बाउंड किया था। तो यहाँ से हमें पता चला कि कुछ ऐसा यहाँ पे मटेरियल में से निकला है जो फोटोग्राफिक प्लेट तक पहुँचा है, जो ब्लैक पेपर और सिल्वर का जो मटेरियल था उन दोनों को पेनिट्रेट करके निकल सकता था। ये चीज़ को नाम दिया गया radioactivity. Okay, Experiments performed subsequently showed that radioactivity was a nuclear phenomena in which an unstable nucleus undergo, undergoes a decay. ठीक है, बाद में धीरे-धीरे पता चला कि जो अनस्टेबल न्यूक्लियस होते हैं वो अपने अंदर से कुछ ना कुछ एमिट करते रहते हैं और जो एमिशन की प्रोसेस है उसको रेडियो एक्टिव डीके बोल सकते हो या तो रेडियो एक्टिविटी। ठीक है, अभी तक हमें रेडियो एक्टिविटी में तीन टाइप के रेडियो एक्टिव डीके ज़्यादा मिले हैं। एक है अल्फा डीके, दूसरा है बीटा डीके और थर्ड है गामा डीके। अल्फा डीके मतलब क्या समझो, अल्फा डीके मतलब टू एच ई फोर, ये क्या है helium, but two H E four के ओनली न्यूक्लियस मतलब only there are two protons and two neutrons.
इलेक्ट्रॉन यहाँ पे काउंट नहीं किए जाएँगे। ओके, और ये जो टू एच ई फोर जैसा कंस्ट्रक्शन निकल रहा है वो कहाँ से निकल रहा है? तो कोई हैवी न्यूक्लियस है उसके अंदर से निकल रहा है। ठीक है, चलो बीटा डीके में दो टाइप के डीके आ सकते हैं। बीटा डीके में एक आ सकता है बीटा माइनस और दूसरा आ सकता है बीटा प्लस। न्यूक्लियस के अंदर से अगर इलेक्ट्रॉन निकला तो minus one E zero, minus one charge वाला इलेक्ट्रॉन हो सकता है, प्लस वन चार्ज वाला इलेक्ट्रॉन हो सकता है जिसका मास नेग्लिजिबल होगा। ठीक है, तो ये है इलेक्ट्रॉन और ये है पॉजिट्रॉन। पॉजिट्रॉन मतलब पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन। ओके, तो बीटा डीके में इलेक्ट्रॉन या तो पॉजिट्रॉन कोई भी एमिट हो सकते हैं। उतना याद रखना है सिर्फ, इलेक्ट्रॉन मतलब नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल और पॉजिट्रॉन मतलब पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल जिसका मास है वो इलेक्ट्रॉन के आसपास होगा, चार्ज इलेक्ट्रॉन के आसपास ही है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का ही चार्ज है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन से ऑपोजिट चार्ज है। गामा डीके, अब गामा डीके क्या है? तो गामा डीके है हाई एनर्जी फोटॉन्स। अब हाई एनर्जी क्यों कहा गया समझो कि हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन है उनकी फिक्स ऑर्बिट होती है, तो पॉजिटिव न्यूक्लियस है और अराउंड इलेक्ट्रॉन की फिक्स ऑर्बिट होती है और उनके एनर्जी लेवल्स के हिसाब से अगर ट्रांजिशन होता है तो उतनी एनर्जी वाला फोटोन जनरेट होता है। अब ये लो एनर्जी फोटोन होता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन वोल्ट में थी एनर्जी, बट यही चीज़ अगर आप न्यूक्लियस में देखने जाओ तो न्यूक्लियस के अंदर भी एनर्जी लेवल्स होते हैं और जब न्यूट्रॉन या प्रोटॉन मतलब न्यूक्लियॉन एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में आते हैं तब एनर्जी लेवल का जो डिफरेंस है उस हिसाब से रेडिएशन क्रिएट करते हैं और वो डिफरेंस होता है मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो यहाँ पे जो फोटोन जनरेट होगा उसकी एनर्जी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास रहेगी, इसलिए लिखा गया है हाई एनर्जी फोटॉन्स। जो गामा रेडिएशन है वो क्या है? हाई एनर्जी फोटॉन्स का रेडिएशन। ओके, चलो रेडियो एक्टिविटी समझ में आ गया होगा। अभी देखते हैं law of, law of radioactive decay, law of radioactive decay. चलो अच्छे से ध्यान में लेना। आ, सबसे पहले statement, in any radioactive sample which undergoes alpha, beta और gamma decay, it is found that the number of nuclei undergoing the decay per unit time is proportional to the total number of nuclei in the sample. Sample के अंदर जितने ज़्यादा न्यूक्लियस होंगे उतने ही ज़्यादा रेट से आपको न्यूक्लियस डीके होते हुए नजर आएँगे। डीके होने का मतलब न्यूक्लियस के अंदर से कुछ ना कुछ निकलना। न्यूक्लियस को स्टेबल होना है तो अपने अंदर से कोई ना कोई मास, कोई ना कोई चार्ज अल्फा बीटा गामा के फॉर्म में रिलीज करना पड़ेगा। ठीक है। If N is the number of nuclei in the sample and delta N undergo decay in time delta T, then देखो ये मैंने लिख के क्यों रखा है, क्योंकि आपको एग्जाम में एग्जैक्ट ऐसा ही लिखना है। अगर एग्जाम में आया law of radioactive decay तो सबसे पहले जो लॉ है उसका स्टेटमेंट लिख दो, फिर एक कंडीशन लिख दो और फिर डेरिवेशन स्टार्ट करो। चलो अभी डिराइव करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आएगा as per law of radioactive decay delta N by delta T is directly proportional to number of nuclei present in sample at that time. जिस टाइम पे ये डिसइंटीग्रेशन रेट आप निकाल रहे हो उसी टाइम पे जितने सैंपल्स ऑलरेडी अवेलेबल थे उसी हिसाब से यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन होता हुआ आपको नज़र आएगा। अगर मुझे प्रोपोर्शनलिटी साइन रिमूव करनी है तो कोई ना कोई कांस्टेंट लगाना पड़ेगा जो मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड करता होगा। वो कांस्टेंट को मैंने नाम दे दिया lambda, which is decay constant, या तो डिसइंटीग्रेशन कांस्टेंट बोल सकते हो, where lambda is decay constant of material और उसका यूनिट आएगा सेकेंड इनवर्स। उसका यूनिट रहेगा सेकेंड इनवर्स। सेकेंड इनवर्स क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है, यहाँ पे भी नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है, उसका तो कोई यूनिट होगा नहीं। नीचे टाइम है तो टाइम का यूनिट रहेगा सेकेंड, वन अपॉन सेकेंड है इसलिए बना सेकेंड इनवर्स। ओके, चलो तो अभी लिखते हैं the change in the number of nuclei in the sample, D N equal to आप क्या लिख सकते हो, minus of delta N in time क्या आएगा, डी टी। क्यों? क्योंकि हमने टाइम लिया है वेरी स्मॉल। अब change in number of nuclei है वो यहाँ पे माइनस ऑफ डेल्टा एन क्यों आया वो समझो। तो जो डेल्टा एन है वो डिसइंटीग्रेशन दिखाएगा। Okay, number of nuclei undergoing the decay, ये है डेल्टा एन। तो number of nuclei which are undisintegrated, जो डिसइंटीग्रेटेड नहीं हुए हैं वो तो बिल्कुल ऑपोजिट मिलेंगे। समझो कि एक न्यूक्लियस है, उसके अंदर आपको मिल रहा है कि थर्ड टोटल हंड्रेड है न्यूक्लियस जो कि अनडिकेड है। अब यहाँ पे डीके स्टार्ट हुआ, पर सेकेंड आपको मिल रहे हैं फोर न्यूक्लियाई है, उसका डीके हो रहा है। तो डीके का अगर आप, अ, डिफरेंस निकालो तो फोर माइनस ज़ीरो करोगे दैट इज़ फोर, और, अ, यहाँ पे बचे कितने नाइन्टी सिक्स। तो अनडिकेड का अगर आप डिफरेंस निकालो तो ninety six minus hundred that is minus four आपको मिलेगा। मतलब जितने न्यूक्लियाई डीके हो रहे उससे ऑपोजिट आपको साइन मिलेगी अनडिकेड न्यूक्लियाई के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे डेरिवेशन में मैं ऐसे लिख सकता हूँ, hence D N by D T equal to मुझे लिखना पड़ेगा माइनस लैम्बडा इंटू एन। यहाँ पे था प्लस लैम्बडा इंटू एन, मुझे यहाँ पे रखना पड़ेगा माइनस लैम्बडा इंटू एन। अभी जो D N by D T है वो rate of change in undecayed nucleus है, rate of change in undecayed nucleus. ठीक है, चलो एन वाला टर्म एक तरफ ले लेते हैं, तो ये डी एन बाई एन हुआ equal to minus lambda into D T. Integrating both sides, D N by N is equal to minus lambda integration D T. Suppose मैं टाइम ले लूँ initially zero, final time T, initial time zero पे नंबर ऑफ न्यूक्लियस थे एन जीरो और फाइनल टाइम टी पे नंबर ऑफ न्यूक्लियस बचे एन। तो ये आंसर आएगा एल एन एन कहाँ से कहाँ तक, N zero to N equal to minus lambda D T का integration T zero to T. ठीक है, तो एक बार एल एन एन रख दो, एक बार एल एन एन की जगह पे एन जीरो रख दो, माइनस लैम्बडा इंटू टी की जगह पे टी और एक बार जीरो। ठीक है, ये जो डी के रेट है उसको थोड़ा नीचे की ओर खिसका देते हैं। ठीक है, चलो अभी तो पता है कि लॉग में अगर सब्ट्रैक्शन हो रहा है तो अंदर के जो एलिमेंट हैं उनका आप क्या कर दोगे, डिवीज़न। तो यहाँ पे लैम्बडा इंटू टी बचा। अब यहाँ पे लॉग एल एन का बेस क्या होता है, ई। अगर मुझे एल एन रिमूव करना है तो N upon N naught equal to E raise to minus lambda into T. बस एक लास्ट स्टेप बाकी है, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे डीके रेट। तो यहाँ पे मुझे अगर एन अलग लेना है तो एन इक्वल टू मेरे पास फॉर्मूला आएगा N naught E to power minus lambda into T. ये है mathematical statement of law of decay. ठीक है, चलो यहाँ तक समझ में आ गया। जितने, अ, फॉर्मूला की हमें आगे ज़रूरत पड़ेगी उसको नंबर दे देते हैं। एक तो ये है इक्वेशन वन, ये है इक्वेशन टू। चलो यहाँ तक समझ में आ गया। और इसी हिसाब से आपको एक ग्राफ दिया हुआ है टेक्स्ट बुक में 13.3, exponential decay of radioactive species after a lapse of tau one half, मतलब हाफ लाइफ टाइम जो आप आगे पढ़ने वाले हो, population of the given species dropped by the factor of 2। ठीक है, चलो तो exponential law of radioactive decay अगर आए एग्जाम में तो भी आपको यही लिखना है। तो क्वेश्चन है वो अच्छे से लिखना है तो लिख लो, एग्जाम में आ सकता है law of radioactive decay, तो ये लिखना है। और अगर एग्जाम में आए the exponential law of radioactive decay तो भी यही लिखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, चलो अभी स्टार्ट करते हैं डीके रेट। अब डीके रेट क्या है? The total decay rate of a sample is the number of nuclei disintegrating per unit time. अब यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन है तो जो अनडिकेड थे उससे ऑपोजिट आएगा, मतलब R is equal to minus D N by D T आएगा। D N by D T था वो rate of change in undecayed nucleus था, rate of change in undecayed nucleus था, तो यहाँ पे rate of change in decayed nucleus.
ओके, तो सिंपल सी बात है, जैसे मुझे minus D N by D T मिला वैसे ही मुझे यहाँ पे प्लस लैम्बडा एन मिलेगा, क्योंकि ये नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा। तो आर इक्वल टू मुझे मिल जाएगा लैम्बडा इंटू एन। तो ये इक्वेशन टू के हिसाब से देखा जाए तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ from equation two R equal to, देखो यहाँ पे मैं लैम्बडा से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ तो इधर भी कर सकता हूँ, यहाँ पे मैंने लैम्बडा लगा दिया, यहाँ पे लैम्बडा लगा दिया, तो ये बन गया आर और ये बन गया are not, ठीक है। तो मैं लिख सकता हूँ R equal to R naught into E to power minus lambda T, ये भी फॉर्मूला आपको याद रखना है और इसको नाम दे देता हूँ मैं इक्वेशन नंबर थ्री। ओके, बस अभी दो ही कंसेप्ट पढ़ने हैं, एक है हाफ, हाफ लाइफ टाइम और एक है एवरेज लाइफ टाइम। ओके, अब ये जो डीके रेट है उसका यूनिट एक बार देखना बाकी है, इसलिए मैंने थोड़ी जगह ज़्यादा छोड़ी थी, बट फिर वापस चेंज करना पड़ा। तो ये एवरेज लाइफ टाइम को भी पीछे लेके जाते हैं। चलो, हम्म, अब यूनिट क्या आएगा इसका, तो रेडियो एक्टिविटी डिस्कवर किसने की थी? बेक्वेरल ने, ठीक है ना। तो इसका ऐसा यूनिट जो है, ऐसा यूनिट ऑफ एक्टिविटी या तो रेडियो एक्टिविटी, ठीक है, जिसको हम डीके रेट आर भी बोल सकते हैं एक तरह से। तो उसका ऐसा यूनिट क्या आएगा? बेक्वेरल, बी क्यू। ओके, और फुल फॉर्म लिखना है तो स्मॉल में लिखना है पूरा। ओके, एक चीज याद रखना, one becquerel equal to one decay per second, one decay per second. Okay, और अदर यूनिट में देखा जाए तो एक क्यूरी है जो काफ़ी यूज होता है, तो one curie equal to three point seven into ten to power ten decay per second और बेक्वेरल, कोई भी नाम दे सकते हो क्योंकि बेक्वेरल और डीके पर सेकेंड सेम सेम है। ओके, चलो अभी स्टार्ट करते हैं हाफ लाइफ टाइम। ओके, तो हाफ लाइफ टाइम जो Half life time is the time it takes for a sample that has initially N zero nuclei to reduced to N zero divide by two. Okay, half life time यहाँ पे डेफिनेशन आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब डेरिवेशन तो एकदम इजी है कि अगर आपके पास initially t equal to zero time पे n equal to N naught nuclei है, तो जो टाइम के बाद N naught divide by two nuclei रहेंगे उस टाइम को हम बोलेंगे half life time of that sample. Okay, तो हमारे पास फॉर्मूला तो है ही, as per law of radioactive decay, यहाँ से स्टार्ट कर दो, as पर law of radioactive decay n equal to N naught E to power minus lambda into T. देखो यहाँ पे जो टी वन हाफ लिखा है मैंने, वो कभी-कभी टो वन हाफ से भी डिनोट किया जा सकता है, मतलब हाफ लाइफ टाइम को टो वन हाफ भी बोल सकते हो, टी वन हाफ भी बोल सकते हो, वो आपकी मर्जी, कहीं पे आए तो ध्यान में रखना, ठीक है। अब एन की जगह पे एन नॉट बाई टू लिख सकते हो और टी की जगह पे क्या लिख सकते हैं हम, टो वन हाफ, ठीक है। N naught N naught cancel out, तो यहाँ पे one divide by two equal to one upon E to power, अभी ये देखो पावर नेगेटिव था वो पॉजिटिव हो गया, lambda into tau one half. अब क्या करेंगे, तो अभी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो आपको टू उधर जाता हुआ नजर आएगा और E to power lambda into tau one half इधर आ जाएगा। ई अगर रिमूव करना है तो दोनों तरफ एल एन लगा दो, एल एन लगा दोगे तो पावर आगे मल्टीप्लाई हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा एल एन ई, वैसे ही वहाँ पे एल एन टू। अब एल एन ई की वैल्यू हमें पता है क्या है, वन, एल एन टू की वैल्यू zero point six nine three. अगर नहीं आता समझ में तो एल एन टू को two point three nought three से मल्टीप्लाई कर दो, वो लॉग टू में कन्वर्ट होगा। और लॉग टू कैलकुलेटर में कैसे देखते हैं वो मैंने आपको सिखाया था, ठीक है, और लॉग टेबल में भी आपको आता है, तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। अदरवाइज डायरेक्ट ये वैल्यू याद रख लो। तो tau one half equal to आपको मिल गया formula zero point six nine three divide by decay constant lambda.
ठीक है, चलो यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब देखो, सपोज आपके पास initially sixteen thousand number of undecayed nuclei है, t equal to zero time पे N naught equal to sixteen thousand, ठीक है। हाफ लाइफ टाइम सपोज पाँच साल है, तो आफ्टर फाइव ईयर ये एट थाउजेंड बचेंगे। आफ्टर अनदर फाइव ईयर ये मत समझो कि ये ज़ीरो हो जाएंगे, जो प्रेजेंट थे उसके हाफ डिवाइड बाई टू, मतलब अभी बचेंगे four thousand. Next five year में two thousand, next five year में वन थाउजेंड, ये डिवाइड करते करते जाओ, आपको ज़ीरो कभी भी नहीं मिलेगा। मतलब किसी भी सैंपल का आप फुल लाइफ टाइम निकाल ही नहीं सकोगे, इन्फाइनाइट आएगा। इसीलिए निकाला जाता है average life time, mean life time जिसको बोलते हैं, एवरेज लाइफ टाइम। और इसका दूसरा नाम है मीन लाइफ टाइम। मीन मतलब एवरेज होता है ना, तो और उसको डिनोट करते हैं टॉ से। डेफिनेशन देखो, मैंने यहाँ से डायरेक्ट कॉपी की है। क्या चेंजेस किए हैं, हाफ की जगह पे mean, N naught divide by two की जगह पे E, N naught divide by E. देखो यहाँ पे average life time is the time it takes for a sample that has initially N naught radionuclide to reduced to, to reduce to N naught divide by E. चलो डेरिवेशन में क्या आएगा, as per law of radioactive decay, तो ये स्टेटमेंट कॉपी कर लें। N naught N equal to N naught E to power minus lambda T. अब N naught divide by E यहाँ पे रखेंगे एन की जगह पे, यहाँ पे एन नॉट और E to power minus lambda into T की जगह पे टो। अब देखो यहाँ पे N naught N naught cancel out. अब चेक करो one upon E equal to क्या बनेगा, one upon E to power lambda into tau. अब दोनों तरफ देखो one upon E one upon E same है, पावर को इक्वलाइज कर दो तो one equal to lambda into tau मिलेगा आपको, और टो इक्वल टू मिलेगा वन अपॉन लैम्डा। ठीक है, तो न्यूमेरिकल्स के लिए ये सारे फॉर्मूला अच्छे से याद रख लेना। ओके, तो यहाँ पे रेडियो एक्टिविटी अच्छे से समझ लिया, डेरिवेशन समझ लिए। अगर कहीं पे भी किसी को डाउट लगे, कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो एनी टाइम कांटेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक से सिलेबस को आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, चलो यहाँ तक रखते हैं। Thank you.